हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट Commerce Nation की ऑनलाइन क्लासेस में। पिछले लेक्चर में परसेंटेज चैप्टर के बेसिक्स को हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था। आज के सेशन में हम लोग परसेंटेज चैप्टर के सेकंड पार्ट, जो कि परसेंटेज के बेसिक्स से कुछ ऊपर एडवांस टॉपिक्स हैं, उनके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। आज इस पूरे के पूरे टॉपिक के दौरान हम लोग जो सीखने वाले हैं वो आपके एग्जाम के लिए CUET PG MBA exam के मैथमेटिक पोर्शंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये सारा का सारा जो एग्जाम होता है या पूरी की पूरी अगर हम बात करते हैं अरिथमेटिक्स की, अरिथमेटिक मैथमेटिक्स का एक सेक्शन जिसके अंतर्गत परसेंटेज चैप्टर जो है उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट रोल होता है। और मैथमेटिक्स के अंदर जो परसेंटेज है ये कहीं ना कहीं बहुत सारे चैप्टर्स कुछ ऐसे होते हैं जिनके बारे में कहीं ना कहीं परसेंटेज का एक रोल उसमें देखने को मिलता है। ये मैंने कल आपको बताया हुआ था कुछ चैप्टर्स के बारे में कि पार्ट वन में हम लोग जिन चैप्टर्स को कवर करेंगे उस ऑर्डर में परसेंटेज हमारा पहले पे आता है। ठीक है, तो परसेंटेज के सेकंड लेक्चर में आप लोगों का स्वागत है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस पूरी वीडियो को विदाउट स्किपिंग कंप्लीट पूरा देखेंगे, जिससे कोई भी डाउट आपके मन में मैथमेटिक्स के इस पार्ट से रिलेटेड नहीं रह जाएगा। इस जिन टॉपिक्स को आज मैं आपको समझा दूंगा उन टॉपिक्स से कोई भी क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आता है तो आई होप कि you will solve it completely and without any mistake. आज जो लोग इस वीडियो को नए देख रहे हैं, पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं, वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे वीडियो जो आगे आने वाले हैं, बहुत सारे सेशंस, बहुत सारे इंपॉर्टेंट डिस्कशंस एंड इंफॉर्मेशंस जो इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचती हैं वो आप तक बिना मिस हुए पहुंच जाए, इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, चलते हैं अपने आज की क्लासेस में। तो आज जैसा कि मैं बता चुका हूं कि ये Commerce Nation के लिए CUET PG MBA exam जो होता है, जिससे सीयूटी के पीजी के एमबीए के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है, ठीक है, एमबीए के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके लिए जो मैथमेटिक्स का पोर्शन है उसको लेके ये Commerce Nation के फैकल्टी की तरफ से मैं ऋषभ सिंह यहाँ पे डेली जो मैथमेटिक्स की क्लासेस हैं वो आप तक पहुंचाने के लिए हूँ। ठीक है, आते हैं कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में क्या सीखा था। जिन लोगों ने पिछले लेक्चर को नहीं देखा हुआ है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार कि वो पिछले लेक्चर जरूर देख के आए। पिछले लेक्चर को अगर आप देख लेंगे तो बेसिक जो भी चीज़ें हैं वो आपको समझ में आ जाएंगी। इसके बाद हम लोग एडवांस की तरफ चलेंगे आराम से, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, पिछले के लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस क्या हुआ क्या हुआ था तो इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। हम लोगों ने कन्वर्जन इनटू परसेंटेज डिस्कस किया हुआ था, कन्वर्जन इनटू परसेंटेज। अब किस किस का, तो रेशियो का, नंबर्स का, डेसिमल्स का एंड फ्रैक्शंस का, इन चार चीज़ों को परसेंटेज में कैसे बदलना है, इस चीज़ को हम लोगों ने पिछले लेक्चर में, पिछले सेशन में डिस्कस किया हुआ था। आज इसी से रिलेटेड एक बात मैं आपसे कह देता हूँ। अभी आपने गिवन क्वांटिटीज़ को परसेंटेज में चेंज किया है, जो क्वांटिटीज़ आपको दी गई थी, whether it be ratio, fraction, number और डेसिमल, इससे आपने परसेंटेज में चेंज किया हुआ था। एक बार फिर से रिकॉल करते हैं, तब आप वहाँ पे क्या करते थे, हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करते थे। कुछ भी आपसे हो, अगर किसी भी चीज़ को परसेंटेज में चेंज करना होता था तो सिंपली आप लोग हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देते थे। अगर अगर मैं कहूँ कि कोई परसेंटेज वैल्यू आपको दी गई है, कोई परसेंटेज वैल्यू आपको दी गई है और आपको यूनिट्स में चेंज करना है, तो सिंपली आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। यहाँ तक तो बातें कल क्लियर हो गई थी। आज आज जो हम लोग जानने वाले हैं उसको देखते हैं, ठीक है। To find the percentage increase of a number, किसी भी संख्या में, किसी भी नंबर में जो परसेंटेज इंक्रीज है उसको हम लोग कैसे फाइंड करें। जैसे मान के चलो मैं आपसे कह रहा हूं कि कोई संख्या थी ए, कोई संख्या थी ए, ठीक है, ए को अगर हम लोग बीस परसेंट बढ़ा देते हैं, ठीक है, ए को हम लोग बीस परसेंट बढ़ा देते हैं तो वो बी बन जाती है, ठीक है। ए को बीस परसेंट बढ़ाने पर क्या प्राप्त होता है, बी। एक तो ये हो गया। दूसरा क्या है कि ए को कितने परसेंट बढ़ाया जाए कि बी प्राप्त हो जाए। दो चीजें में से हो सकती हैं। देखो, एक तो इन दोनों से बेस्ड हो सकता है कि ए पहले एक कोई राशि दे देगा, कोई क्वांटिटी दे देगा और परसेंटेज इंक्रीजमेंट आपको दे देगा। तब आपसे पूछा जाएगा कि सेकंड जो क्वेश्चन है, जो सेकंड जो क्वांटिटी है ये क्या है, या फिर दोनों क्वांटिटीज आपको दे देंगे और आपसे परसेंटेज इंक्रीजमेंट या डिक्रीजमेंट के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है उनको कैसे सॉल्व करना है इसको देख लेते हैं। कोई एक क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग पहले देखते हैं। क्वेश्चन है कि the monthly income of a person is eight thousand. एक कोई व्यक्ति है, उसकी जो मासिक आय है वो आठ हज़ार रुपये है और यदि उसकी आय बीस प्रतिशत बढ़ जाती है तो उसकी नई मासिक आय क्या होगी। जो उसकी करंट इनकम है, करंट जो इनकम है उसकी वो कितनी है, उसकी है आठ हज़ार, ठीक है। बढ़ाना कितना है, बीस परसेंट। पूछ रहा है कि जो नया वाला है वो क्या होगा। तो अभी जैसे मैंने बताया हुआ था कि आठ हज़ार एक क्वांटिटी दी गई है, इसको बीस परसेंट बढ़ाना है और ये क्वांटिटी निकालनी है। ये पहले टाइप जो मैंने पहले टाइप बताया हुआ था, ये उसमें से पहले टाइप का क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं इसको समझते हैं।
हाँ, मैथ्स की क्लासेस को सिर्फ वीडियो देख के नहीं समझा जा सकता, इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने साथ एक पेन और एक कॉपी लेके ज़रूर बैठें, ताकि कोई भी जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन अगर आप नहीं लिखते हैं तब कोई बात नहीं है, लेकिन जो चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ, जो फॉर्मूला यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखा रहा हूँ, जो भी चीज़ें जिसको मैं कह रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है और ये आपको नोट डाउन करना चाहिए, वो आपको नोट डाउन करना ही चाहिए। इस क्योंकि बाद में जब चीज़ों को अगर आप देखते हैं और फिर भूल चुके होते हैं, तब तक आपको ज़रूरत होती है कि उन नोट्स को आप पलट के देख लें, ठीक है। तो आप लोग नोट डाउन करते हुए चलेंगे। करंट इनकम कितनी है? 8000। इंक्रीमेंट कितना करना है? 20%। अब मैंने कल आपको बताया हुआ था कि जब भी हम लोग परसेंटेज इंक्रीजमेंट करते हैं तो उसके लिए एक सबसे बेसिक चीज़ होती है कि जो मैंने आपको बताया था कि हर एक क्वांटिटी अपने आप में 100% होती है। Every quantity is 100% in itself. हर एक राशि, हर एक राशि, हर एक संख्या अपने आप में कितनी होती है? 100%। ऐसे ही जब हर एक संख्या होती है तब ये जो 8000 है ये भी अपने आप में कितना है? 100% है। ये चीज़ समझ में आ गई। हर एक राशि 100% है, हर एक क्वांटिटी 100% है, तब ये 8000 भी कितना होगा? 100%। और इसको कितना बढ़ाना है? 20%। तो 100% ये है, 20% और बढ़ाएंगे कितना हो जाएगा? 120%। 120% हमें निकालना है, ठीक है। अभी वो कितना है? अभी वो कितना है? तो अभी हम बता रहे हैं कि अभी 100% है, हमें 20% और बढ़ाना, 120% का निकालना है। अब इसको हम लोग जो सॉल्व करेंगे वो दो तरीके से कर सकते हैं। देखो अब आते हैं हम लोग सॉल्विंग के ऊपर, जिसको हम कहते हैं कि हर एक क्वेश्चन का एक फ्लो चार्ट जरूरी होता है। वो फ्लो चार्ट आज आपको दिखाते हैं कि इस क्वेश्चन के कितने फ्लो चार्ट्स हो सकते हैं। तो इसको हम लोग दो टाइप से देखेंगे। पहली चीज क्या है कि 100% जो है, 100% है वो क्या है? 8000 है, ठीक है जी। 100% कितना है? 8000 है। हमें चाहिए क्या है? 20% बढ़ाने के बाद, मतलब 120% की वैल्यू। 20% बढ़ाएंगे तो 120% हो गया, इसकी वैल्यू क्या होगी? अब ये हो गया एक हिंदी में कक्षा 8 में जो जब आप मैथमेटिक्स पढ़ते हैं तो वहां पे आता है एक एक नियम, हिंदी में एक एक नियम कहते हैं, वैसा क्वेश्चन ये बन गया, ठीक है। परसेंटेज से परसेंटेज आपने कैंसिल आउट कर दिया, 100 से 8000 को जब आप काटेंगे 80 टाइम्स जाएगा, 80 इंटू वन ट्वेंटी करेंगे कितना होगा? 80 into one twenty, one twenty sorry, 80 into one twenty जब आप करेंगे तब कितना होगा? तो 80 इंटू एक सौ बीस, अस्सी गुण एक सौ बीस कितना होगा? तो ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स एंड दो जीरो छियानवे सौ, नौ हज़ार छः सौ जो है वो इसका करेक्ट राइट आंसर होगा, ठीक है, 9600। समझ में आ गया इस चीज़ को? ये तो हो गया हमारा पहला मेथड। सेकंड मेथड हमारा क्या है?
संख्या क्या है? आठ हजार। अभी कितनी है? ओरिजिनल वैल्यू इसकी क्या है? हंड्रेड परसेंट। निकालना कितना करके है? एक सौ बीस का निकालना है। जो निकालना है वो ऊपर, अभी जितना है वो नीचे, ठीक है। जिसको हमें निकालना होता है वो ऊपर लिखते हैं। ऊपर कौन होता है? व्हाट इज, ऊपर कौन होता है? जो टू बी गेट है, टू, जो टू गेट क्वांटिटी है, जो टू गेट जिसको हमें प्राप्त करना है वो क्वांटिटी ऊपर है, और जो क्वांटिटी हमारे पास है वी हैव वो नीचे रहती है। हैविंग क्वांटिटी नीचे और गेटिंग क्वांटिटी ऊपर, समझ गए? जो हमें प्राप्त करना है वो ऊपर और जो है हमारे पास वो नीचे। तो आठ सौ आठ हज़ार राशि है, आठ हज़ार जो नंबर है उसका हमें एक सौ बीस परसेंट करके बढ़ाना है और अभी वो सौ परसेंट है, तो इससे इसको काट देने पर दो बिंदी और एक सौ बीस इंटू आठ, तो यहाँ पे भी आप देखेंगे कि नाइन थाउजेंड एंड सिक्स हंड्रेड। दोनों ही आंसर एक जैसे हैं, दोनों ही मेथड्स बस थोड़े थोड़े डिफरेंट हैं। अब आपको जो सरल लगे, जो सिंपल लगे, आप वैसे यहाँ पे कर सकते हैं। समझ में आ गया ये क्वेश्चन? ठीक, एक क्वेश्चन और यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग, सैलरी रेज क्या होता है। अब देखो परसेंटेज इंक्रीजमेंट में हम लोग क्या किस टाइप के क्वेश्चन देख सकते हैं। तो पहले जो क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, पहले टाइप के जो क्वेश्चन हो सकते हैं वो होता है सैलरी रेज। सैलरी रेज हिंदी में कहेंगे तो वेतन वृद्धि। वेतन वृद्धि के प्रश्न भी यहाँ पे देखे जा सकते हैं। पहली चीज, पहला कॉन्सेप्ट हो गया वेतन वृद्धि का। दूसरा हो गया जनसंख्या वृद्धि से रिलेटेड प्रश्न। जनसंख्या वृद्धि that means population growth, population growth से रिलेटेड प्रश्न भी यहाँ पे देखे जा सकते हैं। तीसरी चीज क्या हो जाती है, कीमत में वृद्धि, इंक्रीजमेंट इन प्राइस, प्राइस या वैल्यू, वैल्यू भी कह सकते हैं, ठीक है। प्राइस या वैल्यू में इंक्रीजमेंट होता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज के अंतर्गत हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। चौथी चीज जो होती है वेट गेन, वेट गेन, ठीक। वेट गेन मतलब होता है जब किसी का भार वगैरह बढ़ जाए तब भी हम यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज से देखते हैं। ये कुछ ऐसे चीजें हैं जिनको परसेंटेज इंक्रीज के माध्यम से सॉल्व किया जा सकता है। इनके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, इनका एग्जाम्पल लेके मैं आपको सारी चीजें समझा दूंगा। इसके बाद जो भी आपको दिखेगा आप अपने से सॉल्व कर सकेंगे, ठीक। जैसे मैं आपको यही समझा दे रहा हूँ, पहला सैलरी रेज वाला क्वेश्चन क्या है। एक अब देखो, जब मैंने यहाँ पे आपको दो बताए हुए थे कि दो टाइप से इसको करते हैं, एक तो होता है कि ये और ये देता है और दूसरा होता है कि ए और बी की वैल्यू दे देता है, परसेंटेज इंक्रीजमेंट पूछ रहा होता है, ठीक है। ये देखो, ये क्वेश्चन बी जैसा है, ये जैसे हम लोगों ने बी टाइप वाला क्वेश्चन पढ़ा हुआ था, ये वैसा क्वेश्चन है। इसमें हम लोगों को क्या करना है, दिया गया है कि Raj salary increased from forty thousand to forty six thousand. Raj है कोई, उसका जो वेतन है वो चालीस हजार से बढ़ के छियालीस हजार हो गया है। उसके वेतन में प्रतिशत वृद्धि क्या है, परसेंटेज इंक्रीज क्या है। तो अभी वेतन कितना है?
करंट कितना है? फोर्टी सिक्स थाउजेंड है, छियालीस हज़ार हो चुका है, अभी तो उसको छियालीस हज़ार मिल रहा होगा। था कितना पास्ट सैलरी या प्रीवियस सैलरी जो उसकी कह सकते हैं, वो कितना था जी? वो फोर्टी थाउजेंड था। कितना बढ़ा है, इंक्रीजमेंट कितना हुआ है आप बताओ हमें, इंक्रीजमेंट कितना हुआ? तो आज सारे लोग इस चीज़ बता सकते हैं कि छः हज़ार रुपये सैलरी जो है वो उसकी बढ़ गई है, छः हज़ार रुपये बढ़ गई है, ठीक है। अब इसमें आप सब समझ सकते हैं कि छः हज़ार बढ़ी है, छः हज़ार कहाँ से बढ़ी है? ये जो छः हज़ार इंक्रीजमेंट हुआ है ये कौन सी वैल्यू पर हुआ है? छियालीस हज़ार पे बढ़ी है क्या? नहीं, छियालीस हज़ार पे तो नहीं बढ़ी। कितने पे बढ़ी है? इस फोर्टी थाउजेंड वाली पे। चालीस हज़ार से बढ़ के छियालीस हज़ार हो गई है। कितना बढ़ा जी? छः हज़ार। कितने पे? चालीस हज़ार पे। चालीस हज़ार पे जब छः हज़ार बढ़ गया तो परसेंटेज कितना होगा, परसेंटेज इंक्रीजमेंट कितना होगा? तो हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये तीन से तीन जीरो ये खत्म, छः बटे चालीस मतलब तीन बटा बीस, बीस से इसको जब आप काटेंगे, बीस से आप इसको काटिए पाँच बार में, पाँच पंद्रह परसेंट कितना आ गया जी? पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट इंक्रीजमेंट आपका हुआ है। था क्या? चालीस हज़ार दिया गया था आपको, हो गया था छियालीस हज़ार। आपको निकालनी ये वाली वैल्यू थी कि कितना इंक्रीज हुआ है, ये वैल्यू आपको फाइंड करनी हुई थी। तो हम लोगों ने क्या किया, इंक्रीजमेंट यहाँ पे देख लिया कि पैसों में जो इंक्रीजमेंट है वो कितना हुआ है। हम लोगों को मिला कि छः हज़ार रुपये यहाँ पे इंक्रीजमेंट हुआ है। अब वो छः हज़ार चालीस हज़ार से छः हज़ार हुआ है तो छः हज़ार बटा चालीस हज़ार, मतलब जितने पे इंक्रीजमेंट होता है, जिस बेस से बढ़ के चीज़ें आती हैं वो उस बेस को नीचे रखा जाता है। जिस आधार से चीज़ें बढ़ती हैं आधार हमेशा नीचे रहता है परसेंटेज में, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। चलिए आगे देखते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ वाला क्वेश्चन क्या कहता है। जनसंख्या वृद्धि वाले प्रश्न में क्या है, एक वर्ष में एक शहर की जो जनसंख्या है वो पचास हजार से बढ़ के पचपन हजार हो जाती है। सेम वैसा ही क्वेश्चन है जैसे दूसरे सेकंड का क्वेश्चन बताया था कि पचास हजार से बढ़ के कितनी हो जाती है, पचपन हजार। पचास हजार से बढ़ के कितना हो गया, पचपन हजार। परसेंटेज इंक्रीजमेंट कितना है, सेम वैसा ही क्वेश्चन है, आप लोग सॉल्व करेंगे, आंसर देंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और अगर आपको लोगों को ये समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है तो एक बार आप लोग यस जरूर लिखें, यस जरूर टाइप करें समझ में अगर आ रहा है तो, जिससे मुझे पता चले कि समझ में कितने लोगों को आ रहा है, ठीक है। प्राइस इंक्रीज, प्राइस इंक्रीज का क्वेश्चन है। अब सेम वैसा ही क्वेश्चन है, बी टाइप वाला क्वेश्चन है। क्या लिखा है, the price of a site increase from 600 to 720। एक साइट की कीमत 600 से बढ़कर 720 हो जाती है। 600 से बढ़कर कितनी हो गई, 720। परसेंटेज इंक्रीजमेंट क्या है, ये क्वेश्चन है। इसको भी आप लोग सॉल्व करेंगे, जवाब देंगे, ठीक है।
वेट गेनिंग, एक व्यक्ति का वजन 70 किलोग्राम से बढ़कर 77 किलोग्राम, 77 किलोग्राम हो गया। 70 किलोग्राम था पहले, अब कितना हो गया? 77। A person's weight is increased, person का वेट कितना बढ़ गया है? 70 केजी से 77 केजी हो गया है। 70 केजी से कितना हो गया है? 77 केजी। 70 केजी था, 70 से कितना हो गया? 77। कितने परसेंट बढ़ गया ये आपको निकालना है। चलिए इसको मैं कर देता हूँ इस क्वेश्चन को एक बार। 70 से कितना बढ़ा? 77। अभी कितना है? 77 था, कितना? 70। इंक्रीज कितना हुआ? 7 किलो। इंक्रीज कितना हुआ? ये जो इंक्रीजमेंट हुआ हमारा 7 किलो हुआ। 7 किलो इंक्रीज हुआ है कितने पे? कितने पे, कितने से 7 किलो बढ़ा था? 70 था तब 77 हुआ था, ठीक है। तो 7 किलो बढ़ा है 70 पे। परसेंटेज कितना बढ़ा? परसेंटेज से बदलना है, ठीक है। 7 से 10 बार में 10 से इसको काट देते हैं, 10%, 10% बढ़ा है। कितना बढ़ा है? 10%, ठीक है, 10% जो है वो बढ़ा हुआ है। अब जैसे हम लोगों ने परसेंटेज डिक्रीज इंक्रीजमेंट के सॉल्व किए थे, प्रतिशत वृद्धि के प्रश्न को हल किया था, ऐसे ही जो दूसरे प्रकार के जो प्रश्न आते हैं, सेकंड जो आज के कॉन्सेप्ट हमारा रहता है, सेकंड कॉन्सेप्ट क्या है? Percentage decreasement. Percentage decrease हमें पता करना है आज के क्वेश्चन में। परसेंटेज डिक्रीज क्या होता है देख लेते हैं। अभी हमारे जो सारे के सारे दाम है वो बढ़कर जा रहे थे ना, अब इसमें घट के जाएंगे। जैसे मैं कहता हूं कि मैंने एक साइकिल 5000 की खरीदी थी, 5000 की मैंने एक साइकिल ली थी और आज वो 4000 की बची, 4000 की बच रही है आज वो। कितने प्रतिशत उसका दाम गिर गया, कितने प्रतिशत दाम उसका गिरा गया, गिरा है। ये देखो यहाँ पे माइनस साइन लगाया जाएगा, गिरा है दाम कितने पे, तो 5000 से घट के 4000 हो गया है, ठीक है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है उसमें एक तो ये हो गया कि आपसे परसेंटेज इंक्रीजमेंट पूछ लेगा, और दूसरा जो पूछ सकता है वो है कि 5000 से अगर मैं कहता हूँ 5000 से कितना घटा, तो 20% घटकर, अगर हम 5000 से किसी चीज़ को 20% घटा देते हैं तो वो कितना बचता है, ठीक है। आपसे या तो परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीजमेंट पूछ लेगा, परसेंटेज डिक्रीजमेंट, या फिर सेकंड क्वांटिटी को पूछा जा सकता है, सेकंड क्वांटिटी या फाइनल रिजल्ट जो है वो पूछा जा सकता है, ठीक है। देखते हैं क्या पूछा गया है। प्रश्न पे आते हैं अपने। बिना प्रश्न के गणित को समझना बेकार है, गणित आप रट नहीं सकते, सिर्फ कॉन्सेप्ट बेस्ड आप नहीं चल सकते। जब तक आप प्रश्नों को साथ साथ में हल नहीं करेंगे तब तक गणित, मैथमेटिक्स, अर्थमेटिक आपको समझ में नहीं आने वाली, ठीक है। इसलिए सवालों को साथ साथ सॉल्व करते हुए चलते हैं। पहला प्रश्न क्या है कि the price of a computer is twenty thousand, what will be the price of computer after reduction of twenty five percent, ठीक है। ये पहले टाइप का प्रश्न हो गया।
ये हम लोगों ने जो प्रश्न अभी हम लोग देख रहे थे इसमें कि 25% गिराने के बाद सेकंड टाइप का क्वेश्चन हो गया, ये सेकंड टाइप का दूसरे प्रकार का प्रश्न है। अभी जो कितना है, अभी जो वैल्यू है वो बीस हजार रुपये है। बीस हजार से 25% कमी करनी है हमें, 25% में कमी करनी है। कहाँ पे पहुंच गया, कहाँ पे पहुंचेगा, कितना होगा, इस बात को निकालना है। ठीक है, चलो आइए सॉल्व करते हैं इसको, कैसे करना है देख लेते हैं। तो जैसा मैंने बताया हुआ था कि हर एक क्वांटिटी अपने आप में 100% होती है। हाँ जी, याद आ गया, हर एक क्वांटिटी अपने आप में 100% होती है। 100% वो है, उसको 25% घटाना है, कितना हो जाएगा जी, 75% हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? 75% बचेगा। तो 20,000 जो है उसको अगर हम 75% निकालते हैं तो 20,000 का 75% कितना होगा, 75% कितना होगा? तो 25 के पहाड़े से अगर हम इसको काट देते हैं तो 25 तीन बार में 75, चार बार में 100, चार से यहाँ पे काटते हैं 5000, 5000 इंटू तीन कितना हो जाएगा जी, 15,000। 5000 इंटू तीन पंद्रह हज़ार जो हो जाएगी। अगर हम 20,000 को 25% घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा हमारा जो उत्तर है वो कितना आ जाएगा कि 15,000 हो जाता है। ठीक है, पहला तो ये हो गया, ये समझ में आ गया पहला सॉल्यूशन। सेकंड टाइप जो सॉल्यूशन है हमारा वो क्या है, ये पहला वाला समझ में आ गया। सेकंड वाले को मैं दूसरे रंग से लिख देता हूँ, चलिए सेकंड वाले को मैं दूसरे रंग से लिख देता हूँ, इधर देख लेते हैं इसको, सेकंड वाले को दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ठीक है देख लेते हैं। अभी कितनी है राशि, तो मैंने बताया है कि हर एक राशि अपने आप में 100% होती है। 100% की वैल्यू कितनी दी गई है कि वो राशि जो है वो 20,000 है। ठीक है, हमें कितना निकालना है, घट के 25%, 75 बचता है, तब कितना होगा। तब मैं मान लेता हूँ कि तब x होगा या कुछ भी मान लो यहाँ पे आप x y z कुछ भी, ये खाली रहने दो। आप इसको काट देते हैं 3 और 4, 4 से इसको डिवाइड करेंगे तो 5। ये याद रखिएगा कि यहाँ पे, यहाँ पे जो गुणा होता है वो क्रॉस में होता है, इन इनका गुणा होता है, बाकी सब में भाग होता है। इधर इधर भाग होगा, इधर से इधर भाग ही होगा, डिवीजन होता है सेम साइड में, अपोजिट साइड में हमेशा मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, अपोजिट का मतलब है कि इसका सेकंड और इसका फर्स्ट मल्टीप्लाई, इसका फर्स्ट और इसका सेकंड मल्टीप्लाई, ऐसे होता है। ठीक है, तो चार, चार इधर ऊपर है, ऊपर ऊपर का पूरा डिवीजन होगा, तो 4 से अगर हम 20,000 को काटते हैं तो 5,000 बचता है। अब 5,000 इंटू तीन, तो एक्स की वैल्यू जो हमारी आएगी 15,000। ठीक है, ये हो गया हमारा सेकंड मेथड, ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड। दोनों चीजें समझ में आ गई। तो ऐसे जो क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ दे रहा हूँ, इसको आप लोग करें और जवाब दें। इसमें लिखा हुआ है कि एक दुकानदार ने एक बिक्री में एक कोट की कीमत 15% कम कर दी।
कोट की कीमत कितनी कम कर दी? पंद्रह परसेंट, जिससे जो बिक्री मूल्य है, ठीक है, वो एक सौ सत्ताईस डॉलर हो गया, एक सौ सत्ताईस डॉलर नहीं सॉरी स्टर्लिंग, एक सौ सत्ताईस स्टर्लिंग या पाउंड हो चुका है। अब पंद्रह परसेंट कम हुआ है। यहाँ पे दो क्वांटिटी होती है, आप सब जानते हैं। अभी कितना है वो, जिससे बिक्री मूल्य जो है वो एक सौ सत्ताईस हो गया है, पंद्रह परसेंट कम कर देने पर अभी वो कितना है, एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास। पंद्रह परसेंट कम कर देने, जब जब हमारा किसका लिखा हुआ है कि एक दुकान ने बिक्री में एक कोट की कीमत पंद्रह प्रतिशत जब कम की है, जब पंद्रह प्रतिशत कम की है तब वो विक्रय मूल्य कितना हो गया है, अभी कितना है, करंट वैल्यू है ये एक सौ सत्ताईस जो है वो अभी हुआ है। हाँ, ये क्वेश्चन मैं खुद करूंगा। यहाँ पे एक सौ सत्ताईस वो अभी है, मतलब घटा देने के बाद जो बचा हुआ है वो एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास बचा है। एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास घटने के बाद बचा है, पहले कितना था बताइए। अब अब देखो इसमें दो ऑर्डर होते हैं, दो क्रम होते हैं। एक तो होता है, आप लिख लो थोड़ा, पहला जो होता है सीधा क्रम। पहला क्या होता है? सीधा क्रम। सीधे क्रम में क्या होता है, इधर वाली वैल्यू दी रहेगी, ये वाली पूछी जाती है, ये गिवन होती है और ये वाली पूछी जाती है आपसे। और एक होता है उल्टा क्रम। उल्टा क्रम, उल्टा क्रम में क्या होता है, इधर वाली आपको निकालनी होती है, इधर वाली गिवन होती है, ये दी रही होती है। अगर उधर की गिवन है ये निकालनी है तो उल्टा क्रम है, अगर यहाँ से यहाँ जाना है तो सीधा क्रम है। ठीक है, चलिए देखते हैं। एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास संख्या लिखते हैं पहले, एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास है। कितना है ये? ये जब है जब किसी भी चीज़ की कीमत जो है वो पंद्रह परसेंट घट चुकी है। पंद्रह परसेंट जब हम घटा देते हैं, मैंने आपको पहले बताया है कि हर एक राशि अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। हंड्रेड परसेंट से पंद्रह परसेंट घटा देने पर कितना बचता है? पचासी प्रतिशत। ये राशि हंड्रेड परसेंट वाली है नहीं, ये घटने के बाद जो पचासी प्रतिशत बचा है वो है। ठीक है, तो ये कितना है? एट्टी फाइव परसेंट जो है वो इतना है। हमें निकालना क्या है, तो मूल कीमत जो पहले थी वो क्या थी? तो पहले हंड्रेड परसेंट थी, हाँ जी थी। क्या होगा, काटिए फाइव से, पाँच से काटेंगे तो सेवनटीन टाइम्स, पाँच से काटेंगे बीस बार। समझ में आ गया। अब यहाँ पे काटते हैं, यहाँ पे डिवाइड करते हैं।
सेवन टाइम्स, सात बार जाएगा जी, सात बार जाएगा कि नहीं जाएगा, वन वन नाइन होता है। और फिर से डिवाइड करने पर क्या बचेगा, तो सेवन पॉइंट फाइव, सत्रह से काटेंगे, सत्रह से एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस के बाद आठ बचता है, पचासी, सत्रह पन्ना पचासी, सेवन पॉइंट फाइव यहाँ पे बचेगा। सेवन पॉइंट फाइव को अगर हम बीस से मल्टीप्लाई कर दें कितना बचता है, सेवन पॉइंट फाइव इंटू बीस कितना बचता है, ठीक है। दो से मल्टीप्लाई अगर हम देखो, यहाँ पे पहला होगा सेवन पॉइंट फाइव को दो से करेंगे तो कितना होगा पंद्रह, दो से करने पर साढ़े सात को करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, एक बिंदी ये हमारी रह गई है, कितना हो जाएगा डेढ़ सौ, कितना हो जाएगा जी डेढ़ सौ, एक सौ पचास। सेवन पॉइंट फाइव को अगर हम बीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक सौ पचास देखने को मिलता है। ये चीज़ समझ में आ गई, जो वैल्यू अभी दी गई है उसके बराबर इसको है, जो निकालना है उसके बराबर हम लोग एक्स मान के उसको वैल्यू निकाल देते हैं। ये तो हो गया हमारा एक तरीका। अब हम पिछले तरीके पे आते हैं, पिछले तरीके पर आते हैं कि जो दूसरा वाला मैंने आपको बताया हुआ था कि हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं, तो आप लोग इसको पहले लिख लो, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग रख लो, लिख लिए रहिएगा। अब हम आते हैं अपने दूसरे तरीके की तरफ, आराम से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट रख लो। अब आते हैं अपने दूसरे वाले तरीके की तरफ। सीधा और उल्टा मैंने जो बताया था उसका क्या मतलब है और उसका क्या उपयोग है यहाँ पे, ठीक है। तो सीधे और उल्टे को समझते हैं पहले। जैसे आपको यहाँ से यहाँ जाना है, नहीं, हमें ये वाली वैल्यू दी गई है, ये सब दिया गया है, इधर जाना है, ठीक। तो पहले हम लोग संख्या लिख लेंगे एक सौ सत्ताईस दशमलव पचास इंटू, हम लोग करते क्या थे, घटा के पंद्रह परसेंट कम की गई थी तो पचासी ऊपर है कितनी वो अभी सौ, ऐसा ही तो लिखते थे, ऐसा ही तो लिखते थे पहले, नहीं अब ऐसा तब लिखते थे जब क्रम सीधा होता था, अब क्रम उल्टा है तो इसको भी हम लोग उल्टा ही लिखेंगे। अभी वो संख्या कितनी है आप खुद समझो, घटने के बाद बची हुई संख्या है, पंद्रह परसेंट कम करने के बाद है, तो अभी तो वो पचासी है, चाहिए कितना है पूरा सौ जो पहले था वो चाहिए है हमें। इसको आप सॉल्व करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई करने पर ये डेसिमल खत्म हो जाएगा, एट्टी फाइव बाई इतने आपको भाग देना है एक दो सात पाँच जीरो अपॉन एट फाइव। ये जब आप सॉल्व करेंगे यहाँ पे वन फिफ्टी ही आएगा। समझ गए, ये दो तरीके आपको समझ में आ गए। हाँ, दोनों तरीके आपको समझ में आ जाने चाहिए। अब अब हमारा तीसरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखने को हमको मिलता है। तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है, देखो दो तरीके के हम कर चुके हैं, परसेंटेज इंक्रीज, परसेंटेज डिक्रीज। अब तीसरा जो हमें प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलता है, तीसरे प्रकार के जो प्रश्न यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं वो क्या है। अब ऐसे प्रश्नों में क्या दिया जाता है कि यदि y x से इतने प्रतिशत अधिक है, y जो है वो x से इतने प्रतिशत अधिक है, यहाँ पे कुछ दिया रहेगा दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस जो भी दिया रहे, तो x y से कितने प्रतिशत कम है। जैसे मैं कहता हूं कि राम श्याम से, राम श्याम से पंद्रह प्रतिशत अधिक वजनदार है। राम श्याम से पंद्रह प्रतिशत अधिक वजनदार है, पंद्रह प्रतिशत अधिक वजनदार है, उसका वजन पंद्रह परसेंट ज़्यादा है। तो श्याम का वजन राम से कितने प्रतिशत कम है? तो श्याम का वजन राम से कितने प्रतिशत कम है, कितने प्रतिशत कम है, कम निकालना है कि कितने प्रतिशत है। ज़्यादातर लोगों को ये समझ में आ रहा होगा कि एक ही तो बात है, हम आपसे पंद्रह परसेंट ज़्यादा हैं तो आप हमसे पंद्रह परसेंट कम होंगे, सीधी सी बात है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। प्रतिशत में अगर स्थान बदल देते हैं तो प्रतिशत का मान भी बदल जाता है। कैसे बदलता है आइए देखते हैं, एक प्रश्न की सहायता से इसको सॉल्व करेंगे। यदि रीता का वेतन गीता से पच्चीस प्रतिशत अधिक है, रीता का वेतन जो रीता है, रीता है, दो लोग हैं यहाँ पे, रीता है एक लोग और दूसरे जो है वो है गीता। जो रीता का वेतन है वो गीता से 25 प्रतिशत अधिक है। अगर गीता 100 है, 100 है तो ये 25 परसेंट ज़्यादा है, ये कितना होगा 125। ठीक है, ये 125 ज़्यादा होगा। अगर हम लोग यहाँ से यहाँ की तरफ आते हैं, इसको थोड़ा सा वैसा जैसे दिया गया है उसी ऑर्डर में लिखते हैं, उसी क्रम में लिखते हैं। गीता से अधिक है, गीता देखो रीता का वेतन गीता के वेतन से अधिक है, तो यहाँ पे हम लोग गीता को लिखेंगे, गीता, और यहाँ पे रीता। तो गीता का वेतन अगर 100 है तो गीता का वेतन 25 प्रतिशत बढ़ा देने के बाद 125 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ये चीज़ समझ में आ गई? 125 समझ में आ गया या नहीं आएगा? गीता से 25 परसेंट अधिक है। अब मैंने 100 क्यों लिया यहाँ पे? तो मैं, मैंने नहीं, हर व्यक्ति जो प्रतिशत के सवालों को सॉल्व करेगा और जिसको मैं समझाऊंगा वो सब लोग यहाँ पे एक्स वाई जेड कुछ नहीं लेंगे, काखा गागा एक्स वाई जेड कुछ नहीं। हम लोग परसेंटेज के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, हमेशा परसेंटेज को लेंगे। ठीक है, 100 को मान लेने पर प्रतिशत वृद्धि या प्रतिशत कमी कर देने पर हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। जैसे 100 को मैंने 25 परसेंट बढ़ाया, तुरंत 125 लिख दिया मैंने, एक्स लेते फिर 125 एक्स बटे सौ करके उसको सॉल्व करते। नहीं, ऐसा नहीं करना है, आप भी 100 ही लेंगे। अब देखो, अब आते हैं प्रश्न को हल करने की तरफ। 100 से 125 पच्चीस परसेंट बढ़ाया है तो 25 परसेंट ज़्यादा है। अब पूछ रहा है कि जो रीता का वेतन है, जो गीता का वेतन है वो रीता से कितना प्रतिशत कम है। रीता से तुलना करनी है, अभी तुलना रीता से होगी। कितना कम है तो सब जान रहे हैं, 25 कम है। 25 कम है कितने से? तो लिखा है कि रीता के वेतन से, तो नीचे कौन रहेगा? रीता, इंटू हंड्रेड परसेंटेज में निकालना है। 25 से 5 बार में कटेगा, 5 से 100 को 20 परसेंट, कितना आ गया? 20 परसेंट। देखो बदला, अभी 25 परसेंट अधिक था, कम हुआ तो 20 परसेंट हो गया। ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, हमेशा हल करने के बाद ही जवाब देना है, तुक्का नहीं लगाना है। ठीक है, समझ के चलना है चीज़ों को।
ऐसा ही दूसरा प्रश्न है एक, ये राम और रवि के बारे में है। इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कीजिए और जवाब दीजिए, ठीक है। अगर आ जाता है बहुत अच्छी बात है, नहीं आ जाता है एक बार फिर से जैसे मैंने समझाया है उसको फिर से रिवर्स बैक कीजिए और देखिए, फिर समझिए और फिर लगाइए, ठीक है। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं। अगर आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप लोग चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक। आज की वीडियो में बस इतना ही, बने रहे हमारे साथ, धन्यवाद।